Hey guys, what's up, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Excel for beginners. और आज हम लोग एक ऐसे शॉर्टकट के बारे में बात करने जा रहे हैं जिसकी वैल्यू बहुत कम करते हैं हम लोग। जी हाँ, यूज़ बहुत करते हैं, उसकी वैल्यू बहुत कम करते हैं और वो कहाँ कहाँ यूज़ हो सकता है इसकी पॉसिबिलिटी भी मैं आपको बताऊंगा, कैसे आप उसे जो है क्विक एक्सेस टूल बार में परमानेंटली रख सकते हैं और उसको भी वहाँ से भी आप यूज़ कर सकते हैं, ये भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो बस एक हम्बल रिक्वेस्ट, पूरी वीडियो देखिएगा एंड तक और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। वीडियो को लाइक टारगेट रखते हैं टू हंड्रेड लाइक्स का, मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लाइक टारगेट अचीव करा देंगे। और अगर अभी तक आपने सर हमारा Excel For Beginners वाला चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को हिट करिए। और अगर आप लोग सीखना चाहते हैं और भी ज़्यादा डिटेल में एक्सेल को, और आप लोग चाहते हैं सर आप पूरी कम्युनिटी के साथ एक्सेल सीखें, आप ग्रुप डिस्कशन में पार्टिसिपेट करें, आप रियल लाइफ एक्सेल यूजर से मिलें जो इंडिया की नहीं वर्ल्ड की बड़ी बड़ी कंपनीज में काम कर रहे हैं, तो आ जाइए एक्सेल क्लब ज्वाइन कर लीजिए। उसका लिंक मैं आपको आई बटन में, डिस्क्रिप्शन में, कमेंट बॉक्स में हर जगह दे दूंगा और बन जाइए हमारे एक्सेल क्लब के मेंबर। राइट, ये वीडियो देखिए और एंजॉय कीजिए अच्छे से। लाइक नहीं किया तो अच्छी बात नहीं होगी। चलिए जी शुरू करते हैं। चलिए अब जल्दी से हम लोग जो है रिपीट फंक्शन के ऊपर बातचीत कर लेते हैं। तो रिपीट फंक्शन के हमारे पास जो है तीन शॉर्टकट्स हैं। नंबर वन, आप लोग जो है क्या कर सकते हैं, आप लोग एफ फोर प्रेस कर सकते हैं। नंबर टू, आप कंट्रोल वाई प्रेस कर सकते हैं, या नंबर थ्री, अपने क्विक एक्सेस टूल बार में रिपीट फंक्शन को आप एक्सेस कर सकते हैं। देखिए अभी ये जो क्विक एक्सेस टूल बार में रिपीट फंक्शन का आइकन है ये ग्रेड आउट आ रहा है, क्योंकि अभी हमने इस शीट में जब मैंने इसको लास्ट ओपन किया था तो मैंने इसमें कुछ भी काम जो है वो नहीं किया है। लेकिन अब ये देखिएगा, फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पर राइट क्लिक करके एक कॉलम इंसर्ट कर लेता हूँ, तो आप देखेंगे ये इसका ग्रेड आउट खत्म हो गया, ये वाइट बन गया है। इसका मतलब मैं इसका यूज़ कर सकता हूँ। देखिए अब मैंने यहाँ पे इसको क्लिक किया और अगर मैं ये रिपीट दबाता हूँ तो अपने आप ही जो है एक एक कॉलम और इंसर्ट होता जा रहा है। तो जो भी आपने लास्ट चीज़ करी होती है, लास्ट एग्जीक्यूशन करी होती है, उसको रिपीट करता है। आप इसको, जैसा कि मैंने बताया कि आप इसको एफ फोर से भी कर सकते हैं और साथ साथ में आप इसे कंट्रोल वाई से भी, इस समय मैं कंट्रोल वाई से करके दिखा रहा हूँ, कंट्रोल वाई से भी कर सकते हैं। और नहीं तो सिंपली स्पीकिंग आप एक काम और कर सकते हैं कि आप इसे अपने क्विक एक्सेस टूल बार में ऐड कर सकते हैं। बाय डिफॉल्ट आपके क्विक एक्सेस टूल बार में ये नहीं होगा, आपको इसे ऐड करना है तो आप क्या करेंगे, क्विक एक्सेस टूल बार का ड्रॉप डाउन मेन्यू चूज करेंगे, मोर कमांड्स पे जाएंगे और मोर कमांड्स में जाने के बाद आप क्विक एक्सेस टूल बार की हेडिंग में जाएंगे नीचे और वहां पे आपको रिपीट का ऑप्शन जो है वो मिल रहा होगा। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए। सो, मैंने इसको पहले से जो है ऐड कर रखा है। आपने क्विक एक्सेस टूल बार में जाना है, रिपीट सेलेक्ट करना है और then उसके बाद आपने ऐड प्रेस करना है, तो आपका रिपीट का ऑप्शन यहाँ पे आ जाएगा। ओके, सो इन चार आसान स्टेप से जो है आप लोग अपना रिपीट का फंक्शन अपने क्विक एक्सेस टूल बार में ऐड कर सकते हैं और ये बहुत काम का है। लेकिन याद रखिएगा ये हर जगह पे काम नहीं कर सकता है। हो सकता है आप कोई फॉर्मूला लगाएं और आप सोचें कि इससे मैं दोबारा काम ले लूँ तो शायद वो काम यहाँ पे नहीं करेगा। एक सिंपल फॉर्मूला लगा के देखते हैं हम लोग सम का, राइट।
ऑब्वियसली भी कहाँ पे काम करेगा, तो यहाँ पे इसने जो है ये सम कर दिया। अब आप देखेंगे ग्रेड आउट आ रहा है, ओके, यानी कि भाई कांट रिपीट, सिंपली लिखा आ रहा है यहाँ पे कांट रिपीट। देखिएगा अभी मैं वहाँ पे होवर कर रहा था तो वहाँ पे सिंपली लिखा गया था कांट रिपीट। ओके, तो वही चीज़ जो है आपने ध्यान रखनी है, फिर से देख लीजिए कांट रिपीट, क्योंकि सर ये इसकी कैपेबिलिटी से बाहर है। तो ये था हमारा शॉर्ट वीडियो किसके ऊपर, रिपीट फंक्शन के ऊपर। उम्मीद करता हूं आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो सर लाइक कीजिए, आपके लाइक से मुझे मिलती है मोटिवेशन। और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा और कौन से फंक्शन की आप लोग वीडियो देखना चाहेंगे। और साथ साथ में साथ साथ में जो भी आपकी फीलिंग हो इस वीडियो देखने के बाद वो भी बताइएगा। एक्सेल क्लब ज्वाइन करने के लिए मैं आपको कई बार बता ही चुका हूं कि भाई एक्सेल क्लब आप लोग edu ninety one dot O R G पे जाके ज्वाइन कर सकते हैं। अमेजिंग बेनिफिट्स हैं वहाँ पे, आप लोग उसे एंजॉय कर सकते हैं। All the best, God bless you.